दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं motivational channel by B N Y. अपशब्द बोलना अभी के राजनीति में एक सिद्धांत बन गया है। दलितों को स्वर्णों द्वारा बार बार प्रताड़ित किया जाता है और दलित महिला Mayawati के विषय में स्वर्ण जाति की महिला अपशब्द बोलती है। इस अपशब्द बोलने के कारण जहां महिला की बदनामी हो रही है, वहां एक किन्नर का भी अपमान हो रहा है। किन्नर क्या ये इंसान नहीं है? भारतीय कानून में किन्नर को भी स्थान दिया गया है। वो विधायक कहती है कि न नर है न नारी है, वह किन्नर के समान है। इस तरह की अभद्र बातों का चर्चा करके भारतीय जनता पार्टी लगातार दलितों को अपमानित करने का काम करते रहती है और भारतीय जनता पार्टी के अंदर के नेतागण इस बात की भर्त्सना करने के बजाय यह कहते हैं कि अपने आप में झांक के देखें। तो क्या दलितों का मत अपमान करके डरवा कर लिया जाएगा या दलितों को और पिछड़ों को मान सम्मान देकर विश्वास जीतकर उससे वोट लिया जाएगा? ये बहुत बड़ा प्रश्न आज राजनीति क्षेत्र में है। दलित महिला जो आज एक मिसाल है, सौ साल के अंदर ऐसा कोई भी दलित महिला जन्म नहीं लिया जो एक पार्टी विशेष का प्रमुख हो और चार बार मुख्यमंत्री हो। एक बड़े प्रदेश की मुख्यमंत्री है और उसने साबित किया कि दलितों को भी जीने का अधिकार है और दलितों को भी मान सम्मान है। ये मनुवादी और सामंती और स्वर्ण जाति के लोग दलितों को सम्मान नहीं देना चाहते और दलितों को वोट बैंक समझकर दलितों को हिंदू मुसलमान की राजनीति, मंदिर मस्जिद की राजनीति समझाकर केवल वोट लेने का काम करते हैं। भारतीय जनता पार्टी के कोई भी लीडर अब तक इस बात पर खेद व्यक्त नहीं किया। महिला आयोग ने संज्ञान लिया, लेकिन दल के अंदर की बात जहां तक की जाए तो बड़े ही बेशर्मी से, बेबाक तरीके से बात को काटने में भाजपा के लोग लगे हुए हैं। इस प्रकार की भर्त्सना आप सबों को भी करना चाहिए। आप सारे लोग अब नहीं तो कब आंख खोलोगे? मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। धन्यवाद।